Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक गुड न्यूज़ की जो आप लोगों के लिए है। UGC NET दिसंबर 2022 के लिए यहाँ पे एक सूचना अपडेट की गई है जो ट्विटर के माध्यम से ममिडाला जगदीश कुमार ने अपने ट्विटर हैंडल पर ये इन्होंने पोस्ट किया है। इसके बारे में हम लोग यहाँ पे जानेंगे क्या ये सही है, नहीं सही है, ऑफिशियल साइट पे कब तक आ जाएगा, क्या इन्होंने जो Exam Date दिया है कि दस इक्कीस से लेके दस मार्च तक, इक्कीस फरवरी से दस मार्च तक, क्या ये संभव है कराना। परीक्षा देखिए, फॉर्म भरने की तिथि जो है उनतीस दिसंबर से लेकर सत्रह जनवरी, यानी टोटल आपका इन्होंने लगभग अट्ठारह उन्नीस दिन पेपर ये फॉर्म भरने की तिथि दिया है, जबकि नॉर्मली आपका वन मंथ तो होता ही है। ठीक है, फिलहाल यहाँ पे हम लोग बात करेंगे पूरे प्रमाण की कहाँ पे है। ठीक, इनके ट्विटर हैंडल को भी हम लोग देखेंगे, NTA की वेबसाइट को भी देखेंगे, UGC NET की वेबसाइट को भी देखेंगे, और उसके बाद तार्किक डिस्कशन भी यहाँ पे हम लोग करेंगे कि क्या चीज़ें पॉसिबल है। और देखिए, आप लोगों का जो UGC NET से संबंधित कोई भी प्रश्न हो जो इसके बेसिक चीज़ों से संबंधित हो, यानी क्वेरी से संबंधित हो, तो आप लोग कमेंट में बता सकते हैं कि जैसे UGC NET में आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रहा है नेट JRF में कि फॉर्म कैसे भरना है, किस तरह के प्रश्न आते हैं, एज की बात करें हम लोग, बुक कौन सी प्रेफर करनी है, तो ये सभी क्या करिए कि आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने प्रश्न टाइप कर दीजिए। ठीक है, और कल मैं कोशिश करूँगा लाइव के लिए कि लगभग ही आपका फोर थर्टी पे शाम को लाइव रहेगी। ठीक, इसमें इस डाउट सेशन में आपका क्या रहेगा कि जो UGC NET JRF से या आपका पीएचडी एडमिशन से संबंधित फी फेलोशिप कितनी मिलती है, कहाँ पे एडमिशन लेने पे फ़ायदे हैं, ठीक, या UGC NET पास करने से आप क्या-क्या कर सकते हैं, कहाँ-कहाँ पे आप एलिजिबल हो जाते हैं। ठीक है, सारे जो डाउट्स हैं वो आपका कल हम लोग क्लियर करेंगे। तो इसलिए पहले सूचित किया जा रहा है कि आपका जो भी क्वेश्चन हो तो आप यहाँ पे कमेंट में कर सकते हैं, ताकि वहाँ पे जब हम ये सेशन स्टार्ट करें तो पहले आप लोगों के क्वेश्चन का आंसर उसमें दे दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं कि UGC NET दिसंबर 2022 का, अभी देखिए दिसंबर आपका चल ही रहा है और लास्ट आपका देखिए उनतीस दिसंबर का इनका जो है शाम को आया था ये, और ये फॉर्म भरने की तिथि इन्होंने इसमें देखिए स्पेशली मेंशन किया गया, नीचे मैं दिखा दे रहा हूँ, उनतीस से लेकर सत्रह दिसंबर सत्रह जनवरी है ये, और परीक्षा तिथि भी देखिए इक्कीस फरवरी, यानी एक महीने बाद ही एग्ज़ाम। तो यहाँ पे प्रश्न ये उठता है कि भाई आप ये वाला एग्ज़ाम तो मान लो मार्च में करा लोगे, ठीक है, लेकिन जो जून वाला है उसका सेशन फिर लेट हो जाएगा। तो जैसा भी है अभी मेन साइट पे इन्होंने नहीं दिया है। यहाँ पे देखिए इनका ये ट्वीट था, इसी ट्वीट के रिप्लाई में इन्होंने ये दिया है। ये ट्वीट हमने पूरा ऐड कर दिया है कि Mamidala Jagdish Kumar announcement on UGC NET December 2022, NTA has been entrusted entrusted by UGC conducting UGC NET which is a test to determine the eligibility of Indian national for assistant professor JRF। यानी कि ये 83 सब्जेक्ट में जो है इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है। अब देखिए Exam Date भी इन्होंने मेंशन कर रखा है ट्विटर हैंडल पे। अब हम लोग इनके मेन ट्विटर हैंडल पे आ जाते हैं, उसके बाद मेन साइट पे मैं दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे आप लोग देखिए ये मेन ट्विटर हैंडल है, अ, ममिडाला जगदीश कुमार। यहाँ पे देखिए ये आपके चेयरमैन यूजीसी के हैं, देखिए यहाँ पे लिखा गया है ये, और जेएनयू के वाइस चांसलर रहे थे। और यहाँ पे इनके द्वारा जो ट्वीट किया गया सारे ट्वीट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं अपना जो UGC NET से संबंधित ट्वीट था, ये आपका ट्वीट है इनका। देखिए ऑफिशियल पे ही दी इन्होंने ये ट्वीट किया है और अभी ये छः घंटे के आसपास ये आपका देखिए पूरा टोटल इसमें दिया गया। इसके जवाब में इन्होंने यहाँ पे एग्ज़ाम तिथि को 21 फरवरी से 10 मार्च इन्होंने बताया है, ठीक है। और इन, इसमें इन्होंने ये भी मेंशन किया नीचे, for more details you may please visit U G C net dot N T A dot N I C dot in. अब देखिए इन्होंने जो मेंशन किया इसी पे मैं क्लिक करता हूँ, फिर उसके बाद देखिए क्या होता है। ये देखिए जो साइट थी उसी साइट से हमने यहाँ पे क्लिक किया, ये देखिए साइट यही है। और इस साइट पे जो हमें मिला है यहाँ पे, ये देखिए latest news no post to display, ठीक, सारी चीज़ें इसमें उसमें उन्होंने पोस्ट कर दिया कि भाई ऐसे ऐसे आपका एग्ज़ाम होना है, 21 फरवरी से लेके आपका यहाँ पे मार्च तक एग्ज़ाम चलेगा। तो जबकि मेन साइट पे अभी कुछ मेंशन नहीं है। और डेट आप आज कितनी है उन्होंने ये भी मेंशन कर दिया भैया 29 से लेके आपका 17, यानी 29 दिसंबर से लेके 17 जैन तक ये फॉर्म भरा जाएगा। और आज की तो गई, ठीक है, यानी आज तो अभी यहाँ पे साइट पे देखिए कुछ दिया है नहीं दिया है। अब ये हो गया। अब मैं आपको NTA की साइट पे ले चलता हूँ। ये देखिए NTA की साइट है, तो NTA की साइट पे भी अभी ये आपका अपलोड नहीं हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा दिया गया है ये, ठीक है। NTA exam के कैलेंडर को आप ओपन करेंगे यहाँ से तो एग्ज़ाम कैलेंडर में भी ये आपका UGC NET के बारे में मेंशन नहीं किया गया है, ठीक है। तो फ़िलहाल अभी ये ऑफिशियल साइट पे नहीं आया है, लेकिन जैसे अभी आप लोगों का मिथक ये होगा कि क्या जब मैं इतना सब कुछ बता रहा हूँ तो क्या ये गलत है क्या, तो हालांकि ऐसा कुछ नहीं है।
देखिए, यहाँ पे इतना सब कुछ बताने का मेरा तात्पर्य ये रहा है कि जो चीज़ें इन्होंने यहाँ पे दिया है, यानी कि जल्दी से जल्दी आपकी ये ऑफिशियल साइट पे भी I think मुझे लगता है कि कल तक आ जाएगा, क्योंकि कई लोगों ने जब इनके जैसे जो भी पोस्ट होते थे, आप इनका ट्विटर हैंडल चेक करेंगे तो उस पर बहुत सारे स्टूडेंट जो है बराबर इनसे पूछते रहते थे कि हर एग्ज़ाम की एग्ज़ाम डेट के बारे में आप अनाउंस कर रहे हैं, लेकिन UGC NET के बारे में क्यों आप नहीं कर रहे हैं, या UGC NET का कब होगा, कैसे होगा, तो सारी चीज़ें यहाँ पे फिर इन्होंने जो यहाँ पे आपका दिया है तो पॉसिबल है कि ये आपका हो जाएगा। लेकिन अब प्रश्न यही बनता है कि भाई ये वाला जो आपका दिसंबर 2022 का है, ये आप मार्च में कंडक्ट करा देंगे, ठीक। और उसके बाद रिज़ल्ट ये एक महीने में मान लीजिए बहुत तेज़ आप करेंगे तो ये आपका अप्रैल में रिज़ल्ट आ जाएगा, ठीक। तो अप्रैल में रिज़ल्ट आ जाएगा तो अप्रैल में रिज़ल्ट आने के बाद जून वाला सेशन फिर लेट हो जाएगा। तो फ़िलहाल जो लोग इसमें एलिजिबल हैं फॉर्म ज़रूर भरिए। जैसे कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि आगे वाले में, नेक्स्ट वाले में फॉर्म अप्लाई मैं कर दूंगा जो आगे आएगा, तो समस्या देखिए आगे क्या हो सकती है कि इस वाले में यदि आप अप्लाई करेंगे दिसंबर 2022, ठीक, यदि आगे कोविड भी आ रहा है तो यदि ऐसा कोई सिचुएशन नहीं आती है तो यदि एग्ज़ाम ये करा लेते हैं तो आगे आपका जून वाला सेशन लेट होगा। और लास्ट में आप देखिएगा होगा ये कि दिसंबर 2022 और जून 2023 इन दोनों क्या करेंगे, मर्ज करके एग्ज़ाम कराएंगे, ठीक है, क्योंकि NTA के पास इतना ढेर सारी परीक्षाएं करानी है, तो इस वजह से वहाँ पे ये पिछली बार भी इन्होंने ऐसे ही ट्वीट किया था। तो फ़िलहाल आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि आप लोग अभी से तैयारी में बन जाइए और अपने दिमाग में ये लेके ना चलिए कि एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। तो कोशिश ये करिए कि आप इसको फोकस करिए और जो भी चीज़ें होनी है आपका जनवरी में ही लास्ट डेट के पहले ही क्लियर हो जाएगा, क्योंकि 21 को इन्होंने कहा तो 15 दिन पहले, कम से कम 15 दिन पहले ये सूचनाएं अपडेट करेंगे कि भैया एग्ज़ाम कब होगा, किस डेट में, किस सब्जेक्ट का होगा या किस किस डेट में किन के किन के एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है, या सेंटर अपडेट करेंगे। तो यानी कि आपका देखिए 29, ये 17 यहाँ तक करेंगे तो यानी कि आपका कम से कम 5 से 6 फेब तक, फरवरी तक सारी चीज़ें आपका यहाँ पे अपडेट कर देंगे। तो इतनी जल्दी तो पॉसिबल नहीं लग रहा है क्योंकि इतनी जल्दी हुआ नहीं है, ठीक है। तो फ़िलहाल आप जो भी हो आप अपनी तैयारी जारी रखिए। और आगे देखिए नवोदय विद्यालय का भी एग्ज़ाम जो है, सॉरी KVS का, केंद्रीय विद्यालय का जो एग्ज़ाम है, ये भी आपका यही अप्रैल मई के आसपास हो सकता है, ठीक है। तो यानी कि जैसे यदि आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं तो ज्योग्राफी में जो के वी एस का है, के वी एस के लिए क्या फॉलो करना आपको, केवल एन सी आर टी फॉलो करिए। और इसी एन सी आर टी से आपका नेट का भी फ़ायदा रहेगा, क्योंकि बेसिक चीज़ें यहाँ से आपका क्लियर हो जाएंगी और काफ़ी कुछ यहाँ पे आपका मिल जाएगा, ठीक है। और आप लोग कल जो सेशन होगा तो कल हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे कि बेस्ट बुक कौन सी है UGC NET के लिए ज्योग्राफी का, ठीक है। ज्योग्राफी के लिए बेस्ट बुक कौन सी है, क्या स्ट्रेटजी आपको बना के करनी है, क्या कोचिंग ज़रूरी है करना कि नहीं ज़रूरी है करना, ठीक है। इन सारे मुद्दों पे कल हम लोग बात करेंगे। इसके अलावा आपकी जो प्रॉब्लम्स होंगी, ठीक, जो आपके मन में क्वेश्चन आ रहे होंगे कि क्या UGC NET करने से नौकरी हमारी पक्की है, या UGC NET करने से आप कहाँ कहाँ एलिजिबल हो जाते हैं, ठीक, कौन कौन सी नौकरियाँ आपको मिल सकती हैं यदि आप UGC NET पास हैं या जे आर एफ आप हैं, ठीक है। तो इन सारे मुद्दों पे कल हम लोग चर्चा करेंगे। तो कल फोर थर्टी पे ऑलमोस्ट ही आपका यहाँ पे सेशन मिल जाएगा। और कोशिश करिए आप लोग यदि मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ कमेंट में कर देंगे तो उसका ही हम लोग वहाँ पे पहले डिस्कशन कर लेंगे, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.